ध्यान मार्ग के जरिए हम अपना कल्याण स्वयं कर सकते हैं। नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने खास कार्यक्रम Hello PMC live में। दर्शकों, ये कार्यक्रम हम आपके लिए लेकर आते हैं प्रत्येक गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार शाम चार से पांच बजे, ताकि आप अपने ध्यान और आध्यात्मिक जगत से जुड़े हुए सभी सवालों के जवाब जान सके हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद सीनियर पिरामिड मास्टर्स से। चलिए इस श्रृंखला में स्वागत करते हैं हमारे आज के गेस्ट और senior pyramid master Kajal Tehri ma'am का। मैम, बहुत स्वागत करूंगी कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
दर्शकों, हम आपसे इस दौरान लाइव जुड़ चुके हैं। आपके टीवी स्क्रीन पर इस दौरान नंबर्स जो हैं वो लगातार फ्लैश हो रहे हैं। आप अभी अपना फोन उठाएं और उन पर कॉल कीजिए और अपने सभी सवालों के जवाब यहाँ पर जानिए मैम से। तो मैम, हमें सोशल मीडिया के माध्यम से भी सवाल आते हैं जो लोग हमसे लाइव नहीं जुड़ पाते, पहले वो सवाल जान लेते हैं।
जी।
मेरी और मेरी छोटी सिस्टर का एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उसकी डेथ हो गई। मैं बहुत डिप्रेस्ड हूँ, आगे नहीं बढ़ पा रही हूँ लाइफ में और ध्यान में मन ही नहीं लगता, क्या करूँ?
देखिए, आपकी और आपकी सिस्टर का एक्सीडेंट हुआ और उनकी डेथ हुई, तो आपको ये समझना होगा कि आपकी सोल प्लान करके आती है। वो जानती है कि मेरा बाहर जाने का मौका हो गया है, अब मुझे बाहर जाना है। तो आप गिल्ट में या डिप्रेशन में अपने आप को महसूस ना करें। देखिए, एक्चुअली अगर आप समझें तो कोई डेथ है ही नहीं। आप केवल शरीर, आत्मा जो है वो केवल शरीर बदलती है, तो डेथ नहीं है। यहाँ पर आपको पृथ्वी पर लगता है कि अच्छा डेथ हो गई, लेकिन आप, आप यहाँ पर जो पृथ्वी का चोला है उसको छोड़कर, उसको त्याग कर आप एक दूसरे रेल्म में चले जाते हैं। अब अगर आप अपनी बहन से ऐसा आप महसूस करना चाहते हैं कि उनसे जुड़े हुए हैं, तो आपको ध्यान करना ही पड़ेगा। वो आत्मा तो आपसे बातचीत करना चाहती है, वो आपको मैसेज देना चाहती होगी शायद, लेकिन आपका मन स्थिर नहीं है। अपने मन को स्थिर कीजिए, ध्यान में बैठिए और आपको समझ आएगा कि अच्छा मुझे तो इसका, मुझे तो इसकी प्रेजेंस फील हो रही है, तो आप, आपको अगर अपनी बहन से अगर आपको शांत होना है और कनेक्ट होना है तो आपको ध्यान में आना ही पड़ेगा, उसके अलावा कोई मार्ग नहीं है। धन्यवाद।
बिल्कुल मैम, जैसे कई लोगों का ये भी सवाल रहता है कि हमारे जो भी बॉडी वेकेट करती है, चाहे समय से या फिर समय से पहले, तो क्या वो प्लान करके आती है? जैसे सुसाइड से जुड़ा हुआ सवाल अक्सर आता है कि क्या एक आत्मा अपनी सुसाइड खुद प्लान करती है?
देखिए, आत्मा की पॉसिबिलिटीज होती हैं। वो ये नहीं कहते कि मैं सुसाइड करूंगी। सुसाइड का मतलब है कि आप खुद की हत्या कर रहे हैं। ये भी एक स्पिरिचुअल पाप है, ये भी एक स्पिरिचुअल गलत एक्ट है। क्यों? क्योंकि आपने किसी की हत्या करी, वो किसी और का शरीर नष्ट, नष्ट किया, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, आप अपना खुद का शरीर नष्ट कर रहे हैं। जो आप बना नहीं सकते उसको आपको नष्ट करने का कोई भी हक नहीं है। तो सुसाइड एक गलत थिंकिंग की वजह से, गलत धारणाओं की वजह से कोई इंसान करता है और उसके बाद उसको बहुत रिग्रेट भी होता होगा शायद। जी जी,
बिल्कुल हम अगला सवाल जान लेते हैं। मास्टर, मेरे तो विचार ही कंट्रोल नहीं हो पाते हैं, पता नहीं कहाँ से क्या क्या सीरीज चलने लगती है, ध्यान लगाने की कोशिश करती हूँ, ठीक उसी वक्त सर में इचिंग शुरू हो जाती है, प्लीज हेल्प।
ये भी एक इंटरेस्टिंग सवाल है और मैं आपके इस सवाल को बहुत गहराई से महसूस कर सकती हूँ, क्योंकि जब मैंने ध्यान करना शुरू किया था तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं आधा घंटा बैठी ध्यान में, चालीस मिनट बैठी, पैंतालीस मिनट बैठी, लेकिन ध्यान में एक सेकंड भी नहीं, वो दिमाग में रील घूमती जा रही है, घूमती जा रही है। तो बहुत गुस्सा आता था खुद पे कि मैं कर के रही हूँ, मैं समय नष्ट कर रही हूँ अपना, मेरा तो ध्यान लगता ही नहीं है। लेकिन फिर कैसे लग गया एक दिन, वो ऐसे लगा कि ध्यान करना छोड़ा ही नहीं, जो मर्जी हो जाए। बस ये बोलती थी, मास्टर्स मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं ध्यान करना चाहती हूँ। आप एक कदम आगे बढ़ाते हैं, यूनिवर्स हजार कदम आगे बढ़ाता है। तो आप ये दृढ़ निश्चय कर लीजिए कि ध्यान तो करना ही करना है, विचार आए उसकी मर्जी, ना आए उसकी श्रद्धा। मैंने तो ध्यान में बैठना ही बैठना है। आपका धर्म है ध्यान में बैठना। और जैसे ही आपको ख्याल आए कि अच्छा मैं, मुझे तो बहुत सारे विचार आ रहे हैं, मैं तो फिर से विचारों के चक्कर में फंस गई, दोबारा अपनी सांस के साथ कनेक्ट हो जाना, आपका यही काम है। इससे ज्यादा, इससे ज्यादा आपको एनालिसिस करने की कोई जरूरत नहीं है।
बिल्कुल मैम, इसी के साथ दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल पूछ लेते हैं।
जी।
हेलो,
जी, जी नमस्कार।
नमस्कार, अपना नाम बताइए।
मेरा नाम सुनील कोहली है।
जी सुनील जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं दिल्ली से बात कर रहा हूँ।
जी सवाल पूछिए अपना।
तो जी अ, सवाल ये था कि जैसे हम ध्यान में बैठते हैं और अपना माइंड को एकाग्र करने के लिए चलते हैं कोशिश तो लेकिन कई बार कुछ जो हमारी सामाजिक घटनाएँ हैं वो हमारे मन को बहुत विह्वल करती हैं। जैसे कि मैं एक घटना के बारे में बताऊँगा कि जैसे हम कुछ फंक्शन्स में जाते हैं तो बहुत वहाँ खाना वेस्ट होता है, बहुत लोग अ, ज़्यादा ले लेते हैं, लेकिन दूसरी तरफ एक-एक दाने के लिए लोग तरस रहे हैं। तो ये सामाजिक व्यवस्था का दोष है या ईश्वरीय अ, व्यवस्था है, इसमें कैसे इसको लें कि हम मान मन हमारा शांत रहे और विचलित ना हो? जी, जी, धन्यवाद।
सुनील जी, आप ध्यान करते हैं?
जी, जी, मैं ध्यान में हूँ। जी।
कब से ध्यान कर रहे हैं आप?
मैं 2-3 साल से कर रहा हूँ। पहले मैं जॉब में था, अभी रिटायरमेंट के बाद मैं ज़्यादा टाइम दे पा रहा हूँ। जी, जी।
तो आपको ये समाज में होने वाले जो आपको लग रहा है कि आप कहीं जाते हैं वहाँ पर खाने की बड़ी वेस्टेज हो रही है, तो क्या ये ईश्वरी व्यवस्था है क्या?
जी।
तो ये ईश्वर की कोई व्यवस्था नहीं है, ये हमारा ही
नहीं, ईश्वरीय व्यवस्था मतलब इसको हमें जैसे कहते हैं ना कि जो भी कुछ होता है संसार में ईश्वर की इच्छा से होता है, मतलब हमको एक्सेप्ट करना चाहिए कि जो हो रहा है वो ठीक हो रहा है। तो उसमें मैं ये जानना चाह रहा था। जी।
जी। तो आपका धर्म क्या है? आप किसी को करेक्ट नहीं कर सकते, यहाँ तक कि आप फोर्सफुली अपने बच्चों को भी करेक्ट नहीं कर सकते। तो आपका धर्म क्या है? आपका धर्म ये है कि आप खाने को पूरी इज्जत से लें, जितना आपको, जितना आप खा सकते हैं आप उतना ही लें और आप उसको वेस्ट ना करें। आप एक एग्जाम्पल बन जाइए दूसरों के लिए और साथ ही साथ आप ध्यान को बढ़ाइए। समाज में हमेशा at all points of time आपको डिस्टर्ब करने वाली चीज़ें मिल जाएंगी। कोई आपको रेप का इंसिडेंट बड़ा डिस्टर्ब कर देगा, कोई आपको भूखे मरते हुए लोगों का इंसिडेंट बड़ा डिस्टर्ब कर देगा। आप अपनी ऊर्जा को बढ़ाएं, घटाएं नहीं। आप अपनी ऊर्जा को घटा रहे हैं नेगेटिविटी पर फोकस करके। आपका धर्म है कि जो सही है वो आप करें और आप ध्यान करें, और उससे भी बेटर उसका नेक्स्ट स्टेप क्या है कि आप ध्यान के बारे में बताएं, सिखाएं। बस हमारा यही कर्तव्य है, हमको यही काम है हमारा। किसी को हम करेक्ट नहीं कर सकते, हमको खुद को करेक्ट करना है और अपनी सांसों के साथ एक हो जाना है। धन्यवाद।
बिल्कुल सुनील जी, जिस तरह मैम ने कहा कि हमें खुद को कंट्रोल करना है, दूसरे के व्यवहार को कंट्रोल हम नहीं कर सकते, हमें निरंतर ध्यान करना है। उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिला होगा।
हाँ।
कार्यक्रम में कॉल करने के लिए धन्यवाद। मैम, जैसे अ, कई बार ये भी कहा जाता है कि जैसे आपने कहा रेप इंसिडेंट्स होते हैं, इस तरीके के इंसिडेंट्स होते हैं, उससे लोग काफ़ी ज़्यादा, अ, कई सवाल आते हैं कि काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान हो जाते हैं ऐसे थॉट्स से, और उस सिचुएशन में क्या किया जाए, किस तरह से अपने आप को केंद्रित किया जाए अपने ध्यान की ओर?
हम्म, हम्म।
आप एक मूवी देखते हैं, रंगमंच पे जाते हैं, आप एक मूवी देखते हैं, आप क्या बहुत परेशान हो जाते हैं? मान लीजिए वहां पर ऐसा कोई सीन आता है, क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि आप मूवी देख रहे हैं। फिर क्या फ़र्क है आपको न्यूज़पेपर में पढ़कर क्या हो जाता है एकदम से? आप इतने सारे डॉक्टर्स को आप देखते हैं कि अरे ये तो सब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन ये ना भूलें कि हम सब इस रियलिटी में पार्ट ले रहे हैं। हमने स्व इच्छा से, अपनी इच्छा से इस रियलिटी में पार्टिसिपेट किया है। अब हम क्या करें इसमें? हमें केवल ये एक, एक ही काम करना है कि हमें अपनी करेक्शन करनी है। हमने इस रियलिटी को अट्रैक्ट किया। पूरे न्यूज़पेपर में आपको एक ही तरह की न्यूज़ क्यों दिख रही है? किस वजह से? क्यों चैनल्स पर भी आपका ध्यान उसी पर रुक जाता है? अपने आप को करेक्ट कीजिए, अपने आप को जितना आप अपने अंदर का फेमिनिन और मैस्कुलिन साइड को बैलेंस करते जाएंगे, आपका अट्रैक्शन ऐसे इंसिडेंट्स की तरफ कम होता जाएगा। और एक स्टेज आएगी कि आप इतने ब्यूटीफुली बैलेंस हो जाएंगे कि आप बस एक लिविंग लाइट का एग्जाम्पल हो जाएंगे। एक एक मास्टर का यही काम होता है, वो अपनी लाइट को जीता है उदाहरण से। वो बोलता नहीं है कि मैं, मैं बैलेंस्ड हूँ, आप बैलेंस्ड नहीं हो, नहीं। आपको उसमें ये दिखाई देता है कि अरे ये तो कुछ कुछ अजीब ही सौंदर्य है इस, इस व्यक्ति में, कुछ अजीब ही सौम्य है इसकी आंखें, हालांकि मैन है या वुमन है, फर्क ही नहीं पड़ता। हमें बहुत फर्क पड़ता है क्योंकि हम खुद इम्बैलेंस्ड हैं। जिस दिन हम बैलेंस्ड हो गए फुल्ली, देखिए फुल्ली बैलेंस होना भी एक आ, एक गलत स्टेटमेंट होगी। हम अपने आप को बैलेंस में लाना शुरू करें। हमारे अंदर की फेमिनिन साइड वुंडेड है और हम उस अपनी फेमिनिन साइड को स्वीकार करना शुरू करें, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष हो। अपने भीतर के फेमिनिन को हील करना शुरू कीजिए, ये पृथ्वी भी हील होना शुरू हो जाएगी। ज़्यादा किसी भी नेगेटिविटी में मत पड़ें, ज़्यादा न्यूज़पेपर को भी कोशिश करें कि ना ही पढ़ें। हाँ, जो आपको इम्पोर्टेंट न्यूज़ चाहिए वो आपको क्विकली आप उसको इंटरनेट पे देख सकते हैं। बस आप ज़्यादा अपनी ऊर्जा को स्पेंड ना करें इस तरह की न्यूज़ को पढ़ने में।
जी बिल्कुल मैम, इसी के साथ दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल जान लेते हैं।
यस,
हेलो
हाँ जी हेलो।
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए।
मैम मैं पूछना चाहती हूँ कि मेरी लाइफ में हमेशा ऊपर जाते-जाते अचानक से बिल्कुल नीचे आ जाती हूँ, बिल्कुल मतलब शून्य पे आ जाती हूँ, तो ऐसा बार-बार क्यों हो रहा है?
अ, अब जी।
और इस बार जो हुआ है वो इतना ज़्यादा हो रखा है कि मैं अब कुछ कोई काम भी नहीं कर सकती लाइफ में और एक मेटालिक एलर्जी और प्लास्टिक एलर्जी के थ्रू। तो मैं जानना चाहती हूँ पहले तो मैं उठती उठती थी, गिरती थी, उठती थी, गिरती थी, अब इस बार तो मैं उठ भी नहीं पा रही हूँ। तो इसका रीज़न क्या है? तो क्या आप कुछ बतला सकती हैं?
आप अपना नाम बताइए,
मधुमिता सिंह,
कहाँ से हैं आप?
पटना,
पटना से हैं। और आप कितनी एज है आपकी?
43 years old.
तो आप वर्किंग, आप क्या कोई वर्क करती हैं? किस तरह के फेलियर की आप बात कर रही हैं?
सॉरी?
क्या हो जाता है, ऐसी क्या प्रॉब्लम हो जाती है जो आपको लगता है कि आप गिर जाते हो, आप उठ नहीं पा रहे हो, मतलब क्या एग्जैक्टली होता है?
मैम मैंने देखा है कि जब भी मैंने लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश की, जैसे मैं किसी भी मैं टीचिंग फील्ड में हूँ, ठीक है? तो मैं अ, एक कोचिंग चलाती थी, ठीक है? जब भी वो कोचिंग टॉप पे बढ़ने को आया, तो मैं शून्य पे चली गई। अब मैं वहाँ से कुछ कर ही नहीं सकती। फिर मैंने घिसते-घिसते किसी तरह मैंने कोशिश की एकदम क्रॉलिंग करते हुए, फिर मैं टॉप पे आती हूँ कि अब लगता है कि सारा एकदम सब खचाखच भर जाएगा, सब अच्छा होगा। फिर अचानक से कुछ ऐसा होता है कि मुझे वो जगह छोड़ देना पड़ता है या कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है मेरे साथ, बगैर किसी प्रॉब्लम के, मुझे वो काम बंद करना पड़ता है। और इस बार तो मैम ऐसा हुआ है कि मेरी मेरी इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही थी, इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही थी अ, कोचिंग को लेकर के ही, ऐसा लगता था कि मंथ में ही मैं 1 लाख तक कम से कम इनकम कर सकती हूँ। पर ऐसा हुआ मेरे साथ कि मैं दुनिया का कोई मेटल, कोई प्लास्टिक छूने में असमर्थ हूँ और मुझे लगा कि अ, इससे मतलब मैं कोई काम करने लायक ही नहीं रह गई। फिर मैंने बोला कि मैं पढ़ा भी नहीं सकती। इनफैक्ट मैं मोबाइल तक बीच में टच नहीं कर पा रही थी, तो मुझे अपना वो प्रोफ़ेशन बंद कर देना पड़ा। और आज ऐसी हालत में हूँ कि मेरी 2 बच्चियाँ मुझे मेरा पालन-पोषण कर रही हैं। तो इसका आखिर रीज़न क्या है?
धन्यवाद इस प्रश्न के लिए।
जी।
तो आप बता रहे हैं कि आपकी लाइफ में ये प्रॉब्लम आ रही है, आप ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे आपको लगता था कि इतने स्टूडेंट्स आएंगे, नहीं आ रहे हैं। माने आपकी लाइफ में दो चैलेंजेस हैं कि आप ज्ञान बांटना चाहते हैं, देना चाहते हैं, और दूसरा ये कि आप उसमें बार-बार फेल हो रहे हैं। अब आपको मैं एक बात बोलूँगी, यूनिवर्स का एक नियम है, और यूनिवर्स का क्या नियम है कि जो आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में बढ़े, आपको उसको बांटना ही होगा और कोई चारा नहीं है। आप चाहती हैं कि आपका पैसा बढ़े, आपका पैसा तो घट रहा है, फिर क्या करें आप? देखिए, एक कॉन्सेप्ट था तिथि का, ये तिथि जो है ये बाइबल का कॉन्सेप्ट था कि आप अपनी इनकम का 1/10 दें।
उतना नहीं कर सकते तो कुछ अपनी इनकम का पार्ट आप दीजिए, हाईएस्ट कामों के लिए दीजिए। लोगों को लगता है अरे हम तो क्या करें, हम ऑर्फनेज में दे देंगे। मैं तो इतना कहूँगी कि जो हाईएस्ट काम हो रहा है ना जहाँ पर वर्ल्ड का, वहाँ पर देना शुरू कीजिए। आप ज्ञान भी बांटना चाहती हैं तो आप थोड़ा ज्ञान बांटना शुरू कीजिए। ज़रूरी नहीं कि आप पैसे के लिए आप उस किसी को पढ़ाएं, आप ज्ञान को थोड़ा बांटना शुरू कीजिए। तो आप देखेंगे कि आप जितना बांटना शुरू करेंगे वो चीज़ें आपकी लाइफ में उतनी ही बढ़ जाएंगी। ये नेगेटिविटी को ड्रॉप कर दीजिए कि मैं डाउन हो रही हूँ, मैं डाउन हो रही हूँ। आपको यूनिवर्स का फॉर्मूला बस नहीं पता था, आपको बस गलत पता था। तो अब क्या करें, अब आपको सही फॉर्मूला पता चल गया। देखिए, सबसे पहला स्टेप है इस फॉर्मूला का, आप ध्यान करेंगे हर रोज। आप माँ हैं दो बच्चों की और वो आपका लालन पोषण कर रहे हैं, आपको करना है तो आप फिट होइए उस काम के लिए। आप ध्यान कीजिए, जितनी आपकी आयु है कम से कम उतने मिनट ध्यान कीजिए, हो सके तो उससे ज़्यादा भी कीजिए, ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं है, कम से कम अपनी एज के जितना ध्यान कीजिए। दूसरा, आप अपनी इनकम में से जितनी भी आपकी इनकम होती है उसका कुछ पार्ट हाईएस्ट काम के लिए देना शुरू कीजिए, किसी को ध्यान सिखाने के लिए देना शुरू कीजिए, कुछ अन्नदान करने के लिए देना शुरू कीजिए जहाँ पर ध्यान का कार्यक्रम होता है। आप ये काम कीजिए। और नॉलेज जो है, जिसके लिए हम नॉलेज तो हमको बांटनी चाहिए भी, सिर्फ पैसे के लिए मत कीजिए, अपने पैशन के लिए कीजिए, किसी का भला हो उसके लिए कीजिए। I hope आपके सवाल का मैंने जवाब दे दिया होगा। धन्यवाद।
बिल्कुल मधुमिता जी, जिस तरह मैम ने कहा है कि आपको अपने थॉट्स पर काम करना है, अपने विचारों पर काम करना है, उसके लिए आपको ध्यान करना है। जितनी आपकी उम्र है लगभग उतना मिनट ध्यान तो आपको करना ही है और मैक्सिमम ध्यान आप कितना भी कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपके जो भी सवाल था आपको उसके जवाब मैम से मिला होगा, आपको कुछ सोल्यूशन इससे ज़रूर मिला होगा और आप इस पर काम करेंगी। कार्यक्रम में कॉल करने के लिए बहुत धन्यवाद। मैम अगला प्रश्न जान लेते हैं।
जी।
मैं ध्यान में बैठता हूँ किंतु अंदर से बहुत ही डरावनी आवाज और आंखों के सामने सब रेड दिखाई देता है।
देखिए, ध्यान में जब आप बैठते हैं, एक तो कुछ भाव से मत बैठिए, किसी एक्सपेक्टेशन से मत बैठिए। आप बताइए कि आपके अंदर से ये ये भाव कहाँ से आते हैं कि मुझे कुछ डरावना दिखाई देता है, मुझे लाल लाल दिखाई देता है। ये आपके भीतर के ही डर हैं जो उभर कर आ रहे हैं। और आपका मन भी चाहता है कि आप ध्यान में ना बैठें। मन कहता है अच्छा चलो दोस्तों के साथ चले जाएं, चलो मूवी देख लें।
चलो यहाँ चले जाएं, चलो वहाँ चले जाएं, मन नहीं चाहता, कभी भी आपका मन नहीं चाहता कि आप ध्यान में जाएं। तो आप क्या करेंगे? आपको एक संकल्प तो लेना ही पड़ेगा कि मैंने ध्यान में बैठना ही बैठना है। कुछ डरावना दिख रहा है वो आपके अंदर के ही थॉट्स हैं, कुछ आपको अच्छा दिखता है वो भी आपके अंदर के ही थॉट्स हैं। आप बस बैठ जाइए, ये आपका काम है। दिखता है सो दिखने दीजिए, <clears throat> जो दिखता है सो दिखने दीजिए, अच्छा बुरा जो है सब अपने भीतर है। तो बस शांति से ध्यान में बैठे रहिए, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ध्यान में कभी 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 किसी के साथ कुछ गलत नहीं होता। हमारे ही भीतर की गंदगी होती है जो उभर कर आती है। I hope आप ध्यान को कंटिन्यू करेंगे और आप इन सब बातों से बहुत आगे निकल जाएंगे। धन्यवाद।
बिल्कुल, अपने ध्यान पर ध्यान पर केंद्रित रहना है और थॉट्स जो भी हैं, जो भी विचार हैं, वो केवल हमारे अंदर ही हैं और वो ध्यान से पूरी तरह से जो है आप उन्हें भूल सकते हैं। मैम, अगर दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल जान लेते हैं।
जी।
हेलो, हेलो
हाँ जी मैम।
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए।
मैम मेरा नाम साहिल बंसल है।
जी साहिल जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं ये बठिंडा पंजाब से ही।
जी सवाल पूछिए अपना।
हाँ जी मैम, मेरे मदर को ना मतलब बैकबोन की प्रॉब्लम है, जब वो ध्यान करती है ना वो ज़्यादातर बैठ नहीं सकती, मतलब अगर एक घंटा करना है तो वो एक घंटा लगातार नहीं कर सकती, वो मतलब जैसे बीस मिनट लगा लिए, बीस बीस मिनट करके एक घंटा करेगी तीन बार में, और फायदा उसमें उतना ही है मैम अगर बीस मिनट लगाएं ध्यान में और तीन बार करके एक घंटा करे कि एक बार एक बार में एक घंटा करे, उससे ज्यादा फायदा है।
जी।
धन्यवाद इस प्रश्न के लिए। तो आप देखिए, आपकी मदर को ये थोड़ी प्रॉब्लम है बैकबोन की। जब भी हमारी लाइफ में प्रॉब्लम ज़रा ज़्यादा होती है, हमको ध्यान भी ज़्यादा करना चाहिए ताकि हम उस प्रॉब्लम से निजात पा सकें। आपको लगेगा कि अरे इस प्रॉब्लम का तो कोई सोल्यूशन है ही नहीं, ऐसे सब लोग बोलते हैं कि इसका तो कोई सोल्यूशन है ही नहीं। हर चीज़ का सोल्यूशन ध्यान में है।
हाँ।
आप उनको ध्यान में बैठने के लिए कहें। हाँ, अगर वो ज़्यादा देर नहीं बैठ सकती हैं तो छोटे-छोटे स्टेप्स में करती रहें, लेकिन ध्यान ज़रूर करें। लेट के कर लें लेकिन ध्यान ज़रूर करें। पंद्रह बीस मिनट करें लेकिन दिन में दस पंद्रह बार ध्यान करें ताकि उनको हीलिंग होनी शुरू हो। मैजिक शुरू हो जाता है जब आप अपनी सांसों के साथ जुड़ जाते हैं। ये कोई छोटी बात नहीं है। आपकी सांसें आपको पूरी तरह से हील करती हैं।
आपकी विचारधारा को पूरी तरह से बदलती हैं, आपकी लाइफ में ऐसे लोगों को लेकर आती हैं जो आपके जीवन का पूरा रूपरेखा को बदल देते हैं। तो ध्यान कोई छोटी, अब छोटी घटना नहीं है, कई जन्मों के पुण्य कर्मों के बाद आपके लाइफ में ध्यान आता है। और आज तो हम लोग कितने लकी हैं कि टीवी पर, Mobile phone पर हमको ध्यान मिल रहा है। तो आप उनको बोलें कि वो ध्यान ज़रूर करें, चाहे छोटे-छोटे इंटरवल्स पे गैप ले लें, कोई बात नहीं, धीरे-धीरे वो बढ़ता जाएगा उनका ध्यान करने का समय, कोई इशू नहीं है। लेकिन ध्यान करते रहें, खूब सारा करें, क्योंकि अपनी उम्र के जितना तो आप नॉर्मली ठीक-ठाक रहने के लिए करते हैं, लेकिन जब आपको कोई कोई तकलीफ है तो आपको ध्यान बढ़ाना पड़ेगा। धन्यवाद।
जी बिल्कुल, जिस तरह मैम ने कहा साहिल जी कि आपको ध्यान जो है वो करना है और आपको किस तरह से अपनी माता जो है उनको भी ध्यान करवाना है। जैसे कि आपने कहा कि उनकी नी में प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप उनके स-, उनको पिरामिड ध्यान भी करवा सकते हैं।
बैकबोन, बैकबोन है
बैक पेन में भी, बैक भी पेन है तो साथ ही साथ आप उनको जो है पिरामिड ध्यान करवा सकते हैं। जैसे कि आप हमारी वेबसाइट www.urjafy.com से पिरामिड्स जो हैं वो मंगवा सकते हैं, जहां पर हेड पिरामिड, नी पिरामिड और सभी प्रकार का पिरामिड कैप्स जो है, इस तरीके की सभी पिरामिड वहाँ मौजूद हैं। आप वहाँ से पिरामिड्स को खरीद सकते हैं और वहाँ पर जो है अपनी मदर को उनसे ध्यान करवा सकते हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि पिरामिड ध्यान से जो ऊर्जा है वो 3 गुना बढ़ जाती है। तो आप वहां से पिरामिड मंगवा सकते हैं और पिरामिड ध्यान अपनी मदर को करवा सकते हैं। कार्यक्रम के कॉल करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैम अगला प्रश्न जान लेते हैं।
जी।
मास्टर, मेरा माइंड नेगेटिव जगह पर ज्यादा चला जाता है, ध्यान नहीं कर पाता, क्या करूं? जब भी मैं ध्यान करने जाता हूं सारा ध्यान नेगेटिविटी की ओर जाता है और पूरे टाइम जो मेरा माइंड में नेगेटिव बातें हैं ऐसा लगता है जैसे वो पूरे घूम रही हैं, पूरे टाइम चलती रहती हैं, जिससे मेरा ध्यान में पूजा पाठ में भी नहीं लगता है और ना ही ऑफिस में मेरा काम करने में मन लगता है। साथ ही जिसकी वजह से मुझे हर छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आता है और हर छोटी-छोटी बात पर गुस्सा होने की वजह से सबसे काफी परेशानी में रहने लगा हूँ।
जी, तो आपको गुस्सा आता है, आप परेशानी में हैं। सबसे पहले तो ये कि क्या आप ध्यान करते हैं, क्या ये ध्यानी है? अगर आप ध्यान नहीं करते तो आपको ध्यान करना शुरू करना ही होगा। हर सोल्यूशन का, हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है ध्यान। सर्व रोग निवारिणी, कोई भी रोग है उसका सोल्यूशन है कि आप ध्यान करें। अब आपको बहुत नेगेटिव थिंकिंग होती है, तो ये थिंकिंग क्या है?
ये एक आदत है, आपका, आपको ये पैटर्न हो गया है कि आप नेगेटिव सोचते रहते हैं। आप इस पैटर्न को बदल सकते हैं। कैसे बदल सकते हैं? जैसे ही आपको नेगेटिव थॉट आए और आपको पता चले ओ my God मैं तो नेगेटिव सोच रहा हूँ, तुरंत उसको तीन पॉजिटिव थॉट से रिप्लेस कर दें। जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, सब भला हो रहा है, ऑल is well. In thoughts को रख के आप अपनी नेगेटिव थॉट को पॉजिटिव थॉट में बदलिए, ध्यान कीजिए, ध्यान बांटिए, अच्छी किताबों का स्वाध्याय कीजिए। हमारे pmc hindi पर बहुत सारी स्पिरिचुअल किताबों के स्वाध्याय सेशंस हैं, उनको ज़रूर देखें और आप पाएंगे कि आपकी नेगेटिविटी कब पॉजिटिविटी में बदल गई पता ही नहीं चलेगा। धन्यवाद।
बिल्कुल, जिस तरह मैम ने कहा है कि निरंतर ध्यान करना है और ध्यान के साथ साथ जो है आपको आपके सभी थॉट्स चले जाएंगे, क्योंकि आप पॉजिटिव थॉट से अपने नेगेटिव थॉट्स को बदल सकते हैं। मैम अगले दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल जान लेते हैं।
जी।
हेलो।
हाँ जी।
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए।
नमस्कार, मीरा।
जी नीना जी, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
बेंगलोर से।
जी सवाल पूछिए अपना।
सवाल यही है मैं, मैडम मेरे को बहुत पूजा करते टाइम विशेषकर बहुत नेगेटिव थॉट्स आते हैं, है ना, बस एकाग्रता नहीं होती उसमें।
जी। जी।
हेलो।
जी बिल्कुल, हम आपका सवाल समझ गए हैं मैम।
जी, ये वही सवाल है जिसको मैंने <laughs> अभी जवाब दिया। तो नीना जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप, आपने बोला कि आप पूजा पाठ में बैठती हैं तो आपको बहुत सारे नेगेटिव थॉट आते हैं। आप ध्यान में बैठना शुरू कीजिए। नेगेटिव थॉट आपको तब भी आएंगे, लेकिन आप अपने उसको वॉच कीजिए कि मुझे फिर थॉट आ रहा है, मुझे तो ध्यान में, मुझे तो सिर्फ अपनी सांसों के साथ जुड़ना है। आप अपनी सांसों के साथ बार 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 जुड़िए, बार बार दोबारा दोबारा अपनी सांसों के साथ एक हो जाइए। आपकी जो थॉट्स हैं वो पूरी तरह से शांत हो जाएंगी। हाँ, कुछ समय लग सकता है, हो सकता है आपको चालीस पचास दिन लग जाएं आपकी थॉट्स को शांत होने में, लेकिन और कोई चारा ही नहीं है। हम आंख बंद करके सांसों के साथ एक हो गए, थॉट्स के पास कोई रास्ता ही नहीं और कहीं जाने का। आपको पॉजिटिव थॉट्स पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। आप हमेशा पॉजिटिव बात सोचिए, मिराक्युलस बात सोचिए, बहुत अच्छा हो रहा है, अमेजिंग हो रहा है, मैं कुछ भी कर सकती हूँ। मिराक्युलस थॉट्स सोचिए, पॉजिटिव थॉट्स सोचिए, उससे कम तो सोचिए ही मत। नेगेटिव को अपनी लाइफ से बाय बाय करने शुरू कर दीजिए, पॉजिटिव को हर समय अपनी लाइफ में लाइए। ये केवल एक आदत है, वो आपने एक जगह पर बार बार आप पेंसिल चलाएंगे तो वहां पे निशान पड़ जाएगा उस पेपर पर।
आपको सिर्फ आप अब आप पॉजिटिव वाला निशान डालना शुरू कर दीजिए। हमेशा पॉजिटिव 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 आपके जीवन का एक पार्ट हो जाएगा। आपको हाँ शुरू में थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। किसी भी चीज़ को आप शुरू करते हैं तो आपको मेहनत करनी पड़ती है उसमें ज़्यादा, तो कोई बात नहीं, मेहनत करेंगे, जीतेंगे, आगे बढ़ेंगे, सबको बढ़ाएंगे। ये हमारा pmc hindi का फॉर्मूला है और आप इसको गांठ बांध लीजिए। रोज ध्यान कीजिए, अपनी उम्र के बराबर ध्यान कीजिए। धन्यवाद।
बिल्कुल नीना जी, जिस तरह मैम ने कहा कि आप ध्यान कीजिए और उससे आपके सारे विचार जो नेगेटिव विचार हैं वो सभी पॉजिटिव में बदलना शुरू हो जाएंगे, जिसके लिए आपको काम खुद ही करना पड़ेगा। जब भी आपको कोई भी नेगेटिव विचार आए तो आप उसे पॉजिटिव विचार से बदल सकते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ निरंतर ध्यान से ही होगा। कार्यक्रम में कॉल करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैम अगले दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल जान लेते हैं। हेलो, हेलो
हेलो
जी, अपना नाम बताइए।
नीलम।
जी नीलम जी, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
हम राजपुरा, पंजाब राजपुरा से।
जी सवाल पूछिए अपना।
सवाल मेरा
जी नीना जी, आपकी आवाज हमें आ रही है, आप कोशिश करें कि एक सही कनेक्शन में जाकर अपना सवाल पूछें।
हाँ, मैं ये कह रही थी कि जैसे मैं ध्यान करने बैठती हूँ ना, थोड़ा सा ना ध्यान तो अच्छा लगता है, इनकी सुनती हूँ सारा दिन वो। बाकी मेरा ये है भी क्वेश्चन कि मेरा ना दम घुटता है, जैसे आधा घंटा बैठ जाती हूँ ना, आधा घंटा बैठती हूँ तो मेरा दम घुटता है, जैसे ऊपर से सांस आता है ना, ऐसे जैसे लगता है घुट रहा है।
जी
मुझे इनका क्वेश्चन
मैम, जब भी ध्यान करने बैठती हैं तो कुछ ऐसे दम घुटने जैसा एहसास होता है और ऐसा लगता है कि ध्यान से तुरंत वापस आ जाए क्योंकि दम घुटने लग जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए?
देखिए नीलम जी, आ, आपको ध्यान तो आपको लगता है अच्छा मेरा दम घुट रहा है, कोई बात नहीं, उस समय के लिए उठ जाइए, दोबारा बैठ जाइए, कुछ समय बाद बैठ जाइए, लेकिन बैठिए ज़रूर। ये हमारे ही पैटर्न्स हैं कि मेरा दम घुट रहा है, मैं ध्यान नहीं कर सकती, मैं ध्यान नहीं कर सकता, मेरी आंखें खुल जाती हैं। ये लोगों के पैटर्न्स हैं। हमारे हमारी जो will power है ना, वो हमको इन पैटर्न से बाहर निकाल सकती है। सोच लीजिए, मान लीजिए कि मैंने तो ध्यान में बैठना ही बैठना है, ठीक है ना, मैं आधा घंटा बैठ सकती हूँ एक बार में, ठीक है कोई बात नहीं, आधा घंटा दोबारा बैठूंगी, सुबह भी बैठूंगी, रात को भी बैठूंगी, दोपहर को भी बैठूंगी, जब भी आप बैठ सकें। ध्यान को बढ़ाइए और इस विचार को मन से निकाल दीजिए। ये सोचिए कि ध्यान में सब हो रहा है, अच्छा हो रहा है, शुभ हो रहा है, सुंदर हो रहा है। धन्यवाद।
जी बिल्कुल नीलम जी, जिस तरह मैम ने कहा कि आपको जब भी इस तरीके की तकलीफ हो आप ध्यान से वापस आ जाएं और निरंतर उसके बाद भी आप ध्यान के पैटर्न्स बना सकते हैं। आप दिन में कई बार ध्यान कर सकते हैं, आप आधे आधे घंटे के अगर टाइम स्पेंड में भी ध्यान करेंगे तो इस तरीके के थॉट्स आना लगभग आपके लिए आसान हो जाएगा, आप इन थॉट्स से ओवरकम जल्द कर पाएंगे। मैम अगले दर्शक जुड़ गए हैं, सब आ जान लेते हैं।
जी।
हेलो,
नमस्ते मैडम।
नमस्कार, अपना नाम बताइए।
मैडम हमारा नाम संतोष है, पुणे महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ।
जी संतोष जी, अपना सवाल पूछिए।
मैडम मेरे बड़े वाले दो बच्चे हैं लड़के, जो बड़े वाला लड़का है ना वो घर में थोड़ा परेशानी करते है, मेरी पत्नी थोड़ा परेशान रहती है उसकी वजह से।
जी,
किस तरह की परेशानी?
हेलो।
किस तरह की परेशानी आपको रहती है उसके बारे में अगर आप बताना चाहें।
मैडम वो ज़्यादा मोबाइल लेके देखते रहता है, तो मम्मा बोलता है मोबाइल मत लिया करो ज़्यादा, और बस ये मोबाइल का
जी।
मोबाइल लेता है बड़ा वाला लड़का हमेशा, तो उसको बोलते हैं मोबाइल मत लिया करो ज़्यादा, तो उसमें चिढ़ जाता हूँ, गुस्सा करने लगता है बहुत ज़्यादा।
जी।
तो रूपाली जी, ये तो जग जा जब पूरे <laughs> संसार की प्रॉब्लम है।
बिल्कुल।
देखिए सर धन्यवाद, ये थोड़ी एक यूनिवर्सल प्रॉब्लम है। अगर आपका बच्चा मोबाइल ज़्यादा देखता है, आप उसको मना करेंगे ना ज़्यादा, वो आपसे झगड़ा ही करेगा। इस समय मोबाइल उसका दोस्त है, आप दुश्मन हैं, और हम दुश्मनी को बच्चे के साथ और बढ़ाते हैं, उसको निरंतर टोक टोक के, तू गलत करता है, तू गलत कर रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए, कुछ उस बच्चे को स्पेस दीजिए कि वो इस बात को समझ सके। एक तो आप ये देखिए कि बच्चे को कुछ कुछ एक्टिविटी में एंगेज कीजिए, कि आप उसके साथ किसी किसी स्पोर्ट में भेजिए, कहीं स्पोर्ट में जाए, कोई जिम में जाए, कहीं भी जाए, ग्रीन्स में जाए, ओपन में जाए, थोड़ा सा घर के अंदर कैद होके Mobile phone से चिपके रहना से बेटर है कि कुछ बाहर निकलें, कुछ प्रोडक्टिव करें, कुछ कुछ किसी के लिए कुछ काम कर दें। अगर आपका बच्चा इस समय आपके साथ बहुत एग्रेसिव हो जाता है, आप मना करते हैं, तो पहले अपने बच्चे के साथ दोस्ती का रिश्ता बनाना शुरू करें। हर बात में टोकना बंद कीजिए। आप उस उस बच्चे की तरफ अपनी थॉट भेजिए कि तुम मोबाइल को सिर्फ अच्छे कामों के लिए यूज़ करते हो, अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए यूज़ करते हो। ये थॉट रखिए। जब जब उसकी माँ खाना बनाती है, ये थॉट रखें। जो आप चाह चाहते हैं ना, उसको बोलने की बजाय, झगड़ने की बजाय आप थॉट पर काम कीजिए। तो आप रोटी बनाते समय ये थॉट रखें कि ये बच्चा मोबाइल से ज्ञान प्राप्त कर रहा है और और फिर ये ज्ञान को बांटेगा भी। ये थॉट रखिए। बच्चे को ध्यान की तरफ बढ़ाइए। अगर आप ध्यान कर रहे हैं, आपकी वाइफ ध्यान कर रही है, चाहे वो बच्चा अभी ना सुने, लेकिन बाद में वो बच्चा भी उस ध्यान की तरंगों को कैच कर लेगा।
तो इसलिए आप ज़्यादा बच्चे के साथ ज़्यादा टोका-टाकी मत कीजिए। सिर्फ एक बार को बस करेक्ट कर दीजिए कि बेटा इतना मोबाइल मत देखो, या ऐसा, ऐसा मत, ऐसा तुमको, तुम इतना टाइम कहाँ लगा रहे हो, किसी अच्छे काम में लगा लो। आप ज़्यादा जजमेंट मत कीजिए। अभी आप दोस्ती का रिश्ता साधिए पहले। अभी तो लग रहा है कि दोस्ती नहीं है, दोस्ती नहीं है तो क्या बातचीत, क्या क्या कोई आपकी बात सुनेगा? आप क्या अपने दुश्मन की बात सुनेंगे? आपको दुश्मन आपको सलाह देगा, क्या आप उसकी बात सुनेंगे? नहीं। बहुत बार माँ बाप बच्चे के दुश्मन बन जाते हैं अपनी ही गलतियों की वजह से, अपनी रॉन्ग कम्युनिकेशन की वजह से, कि आपका मन किया आप टॉन्ट लगा दिया, आप, आपको लगता है आप पेरेंट हैं, बच्चे को करेक्ट कर सकते हैं, एक चांटा लगा दिया। वो सोल्स हैं और आपसे भी ज़्यादा एडवांस सोल्स होंगी वो। तो आप अपने घर का थोड़ा माहौल चेंज कीजिए, ध्यान वाला माहौल बनाइए, प्यार से बात कीजिए। मोबाइल देख रहे हैं कुछ दिन मत बोलिए, फिर सिर्फ थॉट पे काम कीजिए। जो, जो हम जो जिस भाव से खाना देने जाते हैं, जिस भाव से खाना बनाते हैं, जिस भाव से बातचीत करते हैं, वो भाव बहुत कुछ बदल सकता है। प्यार का माहौल पहले कायम कीजिए, थॉट को बदलिए, बच्चे को ध्यान का माहौल दीजिए, अपने घर में लोगों को ध्यान के बारे में बताइए, तो आप पाएंगे कि आपका बच्चा भी सही मार्ग पर चलना शुरू हो जाएगा। जब आपने दुनिया को सही मार्ग दिखाना शुरू कर दिया तो कुदरत का ये नियम है कि वो बच्चे को भी, वो आपके बच्चे तक भी वो सही बात पहुंचेगी। आप एक फॉलो कीजिए। I hope it helps. धन्यवाद।
बिल्कुल संतोष जी, जिस तरह मैम ने कहा, उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिला होगा। आप अपने बच्चों से पहले दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे, उसके बाद उन्हें करेक्ट करने की कोशिश करेंगे। कार्यक्रम में कॉल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैम अगला सवाल जान लेते हैं।
हम्म।
नमस्ते मास्टर्स, मैं ध्यान करने पर नींद आने लगती है, क्या करूं?
तो ये ध्यान,
मैम इस पर जवाब लेंगे, लेकिन पहले दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल जान लेते हैं।
अच्छा जी जी।
Hello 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 hello
Hello.
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए। हेलो मैम, आपको हमारी आवाज आ रही है? आप हमारी आ, हम आपकी आवाज सुन सकते हैं, आप कृपया अपना नाम बताइए। हेलो मैम, शायद किसी टेक्निकल इशू के कारण कॉल कट गया है, तो आप बताइए कि किस तरह नींद आने पर क्या किया जाए।
देखिए, ये कई लोगों का ये कंसर्न होता है कि हमें ध्यान करते करते नींद आ जाती है।
तो देखिए देख, अगर आप ध्यान करते करते नींद आ जाती है, इट्स ओके. वो सिर्फ नींद नहीं है, वो योग निद्रा है, वो एक बड़ी गहरी स्टेट है स्लीप की, तो कोई बात नहीं। ध्यान में जो होता है उस पर शक ना करें। नींद आ गई, कोई बात नहीं, किसी ना किसी दिन ये नींद खुल जाएगी। जब आपका शरीर ऊर्जा से भर जाएगा तो आपको नींद आनी बंद हो जाएगी। अभी शरीर को क्या चाहिए? शरीर को ऊर्जा चाहिए, शरीर को नींद चाहिए। देखिए, अगर आप ध्यान करने बैठ रहे हैं तो just make sure that you are well rested. आप अच्छे से सोइए और उसके बाद ध्यान में बैठिए। कुछ लोग क्या करते हैं कि सो नींद आ रही है उस टाइम पे ध्यान में बैठ जाते हैं कि अच्छा थोड़ा थोड़ी देर तो ध्यान भी करना था। ये मत कीजिए। आपका शरीर रेस्टेड हो, आप कुछ समय गैजेट से दूर रहे हो, अब आप ध्यान में बैठिए, आपके ध्यान की क्वालिटी बहुत बेहतर हो जाएगी। धन्यवाद।
बिल्कुल मैम, अगला सवाल जान लेते हैं।
जी,
मास्टर्स, जब भी मैं ध्यान करने बैठती हूँ, जैसे ही ध्यान आई तक पहुंचता है, आई ओपन हो जाती है। नोज से ऊपर जैसे ही ध्यान जाने लगता है, आई अपने आप ओपन होने लग जाती है।
ये तो मुझे इनकी प्रक्रिया समझ नहीं आई। ये नोज से ऊपर ध्यान जाने लग जा का क्या मतलब है? आपको तो सिर्फ अपनी सांसों के साथ एक होना है, आपको और कुछ करना ही नहीं। वो सांस जहां तक जाती है वो जाएगी। आपको क्या करना है ध्यान में? केवल अपनी थॉट्स को, जब आपको थॉट्स आए तो दोबारा अपनी सांस के साथ जुड़ जाएं। अभी यहाँ तक पहुंचा, यहाँ तक पहुंचा, ये आपका काम ही नहीं है। आप सिर्फ अपनी सांसों के साथ एक होइए। अगर अगर आपकी आंख खुल जाती है तो आप दोबारा ध्यान में बैठ जाइए, कोई बात नहीं। एनालाइज मत कीजिए ज़्यादा। पत्री सर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोलते थे, एनालिसिस इज पैरालिसिस. हम इतना एनालाइज करते हैं अपने meditation experiences को, हमारा कौन सा चक्रा खुल गया, कौन सा चक्रा बंद हो गया, हमें इस यहाँ पर बहुत तकलीफ है, वहाँ पर बहुत तकलीफ है। हम इतना एनालाइज करते हैं, हम ध्यान में गहरे नहीं उतर पाते। फिर सब एनालिसिस को छोड़कर आप आंखें बंद करके सांसों के साथ एक हो जाइए, बस। कुछ एनालाइज करने की जरूरत नहीं, यहाँ पहुंचा वहाँ पहुंचा, कोई जरूरत नहीं है। बस आप ध्यान में बैठे ही बैठे, आपका केवल ये धर्म है। एज अ मेडिटेटर आपका ये धर्म है कि आप ध्यान में बैठेंगे ही बैठेंगे, चाहे कुछ हो जाए, ध्यान तो करना ही करना है। आँख खुले ना खुले कोई फर्क नहीं। कभी कभी आप को किसी किसी के ध्यान में हाथ भी कभी कभी खुल जाते हैं, मेरे खुद के खुले हुए हैं कि मैं ध्यान कर रही हूँ, मेरे दोनों हाथ ऐसे ऐसे खुल गए एकदम से। तो क्या मैं ध्यान छोड़ दूंगी? नहीं। ध्यान ने तो मेरे पूरे जीवन को बदला है, मुझे एक नया जन्म दिया है, तो मैं ध्यान को कैसे छोड़ सकती हूँ? आप भी इस बात को समझें और आप रोज ध्यान करें ही करें। जहाँ पहुंचता है, कहाँ पहुंचता है, हमें कहीं पहुंचना ही नहीं है, हमें अपने भीतर गहरे उतरना है। किसी एक्सपीरियंस के लिए नहीं, किसी चीज को देखने के लिए नहीं।
जस्ट अपने भीतर एक डुबकी लगानी है और गहरी डुबकी लगानी है। बस हमको इतनी बात याद रखनी है। धन्यवाद।
बिल्कुल मैम, अगले दर्शक जुड़ गए हैं, सवाल जानिए।
जी।
हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए।
हाँ, मेरा नाम ललिता है, मैं हैदराबाद से बोल रही हूँ।
जी रवीना जी, सवाल पूछिए अपना।
मेरा एक संशय है कि ध्यान इम्पोर्टेंट है कि या पूजा इम्पोर्टेंट है? ध्यान करेंगे तो पूजा नहीं करो तो चलेगा, क्योंकि दोनों करना थोड़ा मुश्किल हो जा रहा, समय का थोड़ा वो हो जाता। तो पूजा इम्पोर्टेंट है कि ध्यान इम्पोर्टेंट है?
जी
धन्यवाद इस सवाल के लिए रवीना जी। रवीना जी, ध्यान एक ना उत्तर गीता में एक श्लोक आता है जो कहता है कि कितने आप यज्ञ कर लो, पूजा कर लो, हजार पूजा कर लो, तो आपका जो ध्यान है वो सबसे उच्च कोटि का ध्यान होता है। तो आप उस इस बात को समझते हुए पूजा पाठ की आपको एक समय तक जरूरत होगी, लेकिन जब आप ध्यान में आ जाते हैं तो ध्यान तो आपकी ऊपर वाली क्लास है, ऊपर वाली कक्षा है। पूजा पाठ एक स्टेप था, वो आपने कर लिया, अब आप उससे हायर स्टेप पे पहुंच गए। तो क्या जब आप ट्वेल्थ से, जब आप टेंथ से ट्वेल्थ में पहुंच जाते हैं तो क्या आप दोबारा टेंथ की किताबें खोल के रट्टे मारना शुरू कर देते हैं? नहीं, आप ट्वेल्थ की पढ़ाई शुरू करते हैं। आपकी अब नई पढ़ाई है, जो आप पढ़ चुके हैं, जो बीत गई सो बात गई। अब आपको दोनों में टाइम इन्वेस्ट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पूजा पाठ वाली क्लास आप पास कराए हैं तभी आप ध्यान तक पहुंचे हैं। अगर आपकी वो क्लास पास नहीं हुई होती तो आप ध्यान तक आते ही नहीं। आप ध्यान में आ गए हैं, इसका मतलब है आप वो वाली क्लास को करके आए हैं। तो इसलिए अब अपनी पुरानी पुरानी किताबों को खोल के रट्टे नहीं मारने हमने। अब हमको अपनी सांसों के साथ एक होना है। सारा का सारा मैजिक हमारी खुद की सांसों में है, उस मैजिक के साथ एक हो जाएं। धन्यवाद।
जी बिल्कुल रवीना जी, हमें उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिला होगा। कार्यक्रम में कॉल करने के लिए धन्यवाद। मैम अगला सवाल जान लेते हैं। मास्टर, जब भी ध्यान करने बैठती हूँ, जैसे ध्यान आई तक पहुंचती है तो मेरे हेड में भी पेन होने लगता है। मैम ये सवाल कईयों का आता है, सर में दर्द का। जब भी वो ध्यान करते हैं तो सर में काफी ज्यादा दर्द होता है, उसका क्या किया जाए?
मैं आपको दोस्तों ये बात समझनी बहुत ज़रूरी है। ध्यान को लेकर लोग कहते हैं बहुत पद्धतियां हैं। लोग मुझसे पूछते हैं कि आप कौन सा ध्यान करती हैं, अच्छा हज़ारों ध्यान है, आप कौन सा ध्यान करती हैं? मुझे सिर्फ पत्री सर के सिखाई हुई एक बात मालूम है, there is there are not hundred techniques, there is only one technique, और वो टेक्निक है अपनी सांसों के साथ एक हो जाना।
अब कुछ लोग क्या करते हैं कि वो उनको ये गाइडेंस मिलती है, उनको ये गाइडेंस दिया जाता है, कोई कोई कुछ कुछ लोग उनको देते हैं कि आप यहाँ पर फोकस कीजिए। कुछ लोग इसको त्राटक भी बोलते हैं, आंखें एक किसी फ्लेम पर देखते रहते हैं, उसको एक टक देखते रहते हैं। और कुछ लोग जो है ध्यान करते हैं तो पूरा का पूरा अपना ध्यान यहाँ पर लेकर आते हैं। देखिए, आप समझिए इस बात को कि आप क्या कर रहे हैं। जहां पर आप फोकस कर रहे हैं वहां पर खूब सारी ऊर्जा आ जाएगी। क्या आप उस ऊर्जा को भी हैंडल कर सकते हैं? नहीं, आप उस ऊर्जा को हैंडल नहीं कर सकते, आपका सर बहुत जोर से दर्द होने लग जाता है। तो हमको क्या करना है, हम क्या करें? हमारे तो, मुझे तो अपनी थर्ड आई खोलनी है, मुझे तो खोलनी है थर्ड आई। दोस्तों, हमारे सभी चक्रास में कोई भी चक्र हो, वहां तक कौन पहुंच सकता है? मेरे तो मूलाधार में भी प्रॉब्लम है, मेरे तो स्वाधिष्ठान में भी प्रॉब्लम है, मेरे तो मणिपूरक में भी प्रॉब्लम है, मेरे तो अनाहता भी ब्लॉक्ड है। मैं क्या करूं? सभी चक्रों तक जो एक चीज पहुंचती है वो है आपकी श्वास। इसीलिए हमारे सर ने हमें दिया Anapanasati ध्यान, जो कि गौतम बुद्ध का दिया हुआ ध्यान है, कि आप सहज श्वासों के साथ एक हो जाएं और नॉर्मल ब्रेथ के साथ एक हो जाएं। आपकी ब्रेथ खुद ब खुद जहां पे हीलिंग होनी है वहां पर पहुंच जाएगी। मैक्सिमम हीलिंग अपनी ब्रेथ से होती है दोस्तों। आपको कुछ नहीं करना, आप सिर्फ सांस अंदर गई, सांस बाहर जा रही है, बस ये ऑब्जर्व करना है आपको और कुछ नहीं करना आपने। यहाँ पर पूरा फोकस, यहाँ पर पूरा फोकस, यहाँ पर पूरा फोकस, कुछ भी नहीं करना आपने। क्यों? क्योंकि हमें वहां पर ऊर्जा का विस्फोट नहीं कराना। आप फोर्सिबली अपने किसी चक्र पे काम करेंगे, आपको गड़बड़ ही हो जाएगी, क्योंकि आपके अभी लोअर चक्रास क्लियर नहीं हुए। आज तक मैं अपने मूलाधार चक्रा पर काम कर रही हूँ। किस तरह से कर रही हूँ? अपनी सांस के साथ एक होकर। मैं जानती हूँ मेरे लोअर थ्री चक्रास में ब्लॉकेज है कुछ कुछ, तो क्या करूँ? उनके ऊपर फोकस करूँ? किस पर फोकस करूँ? उनके क्या मंत्र जाप करना शुरू कर दूँ? हर चक्र का भी मंत्र होता है, तो क्या करूं? आप सिंपली अपनी सांस के साथ एक हो जाइए। सांस जहां पर आपको तकलीफ है वहां पर खुद ब खुद पहुंच जाएगी। सांस में बहुत इंटेलिजेंस है, उसको पता है कि आप कब आने, कब अंदर आना है, कब बाहर जाना है। सांस में इतनी इंटेलिजेंस है। नहीं आएगी, कहेगी मैं तो नहीं आ रही, तो आप क्या कर लेंगे?
तो सांस के अंदर इतनी इंटेलिजेंस है, वो जानती है कहाँ पर गड़बड़ हो रही है, पूरा चक्कर लगा के आती है वो, वो जानती है कहाँ पर गड़बड़ हो रही है। उसको अलाउ कीजिए, नॉर्मल नेचुरल सांस के साथ एक होकर, हाथ क्रॉस करके, पैर क्रॉस करके, आंखें बंद करके बैठिए, म्यूजिक लगा लीजिए, जहां पर तकलीफ है सांस खुद ब खुद पहुंच जाएगी।
जी बिल्कुल मैम, जैसे आपने कहा कि सांस से हीलिंग हो सकती है, कई लोगों का ये भी सवाल रहता है कि क्या ध्यान में हीलिंग हो सकती है, ध्यान हीलिंग कर सकता है?
मैंने दोस्तों आपको, आप लोगों को कई बार बताया है कि ध्यान जो है वो सर्व रोग निवारिणी, सभी रोगों में आपको डिस-ईज से ईज में लेकर आता है। लोगों को लगता है अरे ये बीमारी थोड़ा ना ठीक होती है, मेरा क्या हार्ट का ब्लॉकेज खुल जाएगा ध्यान करके, ऐसे थोड़ा ना होता है। उसमें तो आप डॉक्टर को अंदर ओपन हार्ट सर्जरी करनी पड़ेगी, उसमें स्टेंट डालना पड़ेगा। दोस्तों सब ब्लॉकेजेस हमने खुद क्रिएट किए हैं, अपनी रॉन्ग थॉट से हमने सब ब्लॉकेजेस क्रिएट किए हैं। तो अब क्या करें, अब सांसों के साथ एक हो जाएं, अब अच्छे पॉजिटिव थॉट पैटर्न्स को ले आएं, सबकी मदद कीजिए, सर्विस की कंडीशन में आ जाइए, सब कुछ बेहतर होगा। आप उसको अलाउ कीजिए। हमें खुद को इतना शक होता है, अरे ये थोड़ा ना ठीक होगा, अरे मेरी आंख थोड़ा ना ठीक हो जाएगी, मेरा कान थोड़ा ना ठीक हो जाएगा, मेरा हार्ट थोड़ा ना ठीक हो जाएगा, सब ठीक होता है। और आप हमारा शो भी देखिए जो जिसमें हम ये बात करते हैं ध्यान से, क्या नाम है हमारे शो का, ध्यान से चमत्कार।
जी मैम।
सो ध्यान से चमत्कार शो को आप देखिए, आप पाएंगे लोगों ने अपने आप को कितनी जबरदस्त हीलिंग करी है केवल और केवल सांसों के माध्यम से। तो सांस एक डिवाइन इलेक्ट्रिसिटी है आपके अंदर, सिर्फ सांस नहीं है, सिर्फ प्राणा नहीं है, डिवाइन इलेक्ट्रिसिटी है। चली गई तो आपको कोई भी जगा नहीं सकता, आप फिर तो आप चले गए, खत्म हो गया सब कुछ खेल। ये खेल चल रहा है इसी सांस की वजह से। तो आप इस सांस की महिमा को समझिए, ये उस ईश्वर का रूप है। आप सांसों के साथ एक होइए और हर तरह की हीलिंग होगी।
जी बिल्कुल। दर्शकों, जिस तरह मैम ने कहा कि ध्यान से हीलिंग होती है, ध्यान से चमत्कार, आप हमारा कार्यक्रम देख सकते हैं जो हमारे सभी यूट्यूब चैनल्स पर जो है प्रसारित किया जाता है। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health और pmc hindi क्लिप्स। यहाँ पर ध्यान से चमत्कार, ध्यान से जुड़े कई ऐसे कार्यक्रम आते हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह ध्यान से हीलिंग होती है और ध्यान जो है वो सभी रोगों का जो है एक तरीके से पूरा कारण, सभी रोगों को जो है ठीक करने का वो पूरी पूरी क्षमता रखता है। मैम, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े, तमाम सवालों के जवाब दिए, दर्शकों से जुड़कर उनके सवालों के जवाब दिए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज के हमारे इस कार्यक्रम के लिए इतना ही। आज आ, हम आपके लिए ये कार्यक्रम Hello PMC प्रत्येक गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार लेकर आते हैं शाम चार से पाँच बजे, जहां आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपने जीवन में किसी भी समस्या से मौजूद, ध्यान और आध्यात्मिक जगत से किसी भी परेशानी से मौजूद जो भी सवाल आपके मन में चल रहे हैं वो हमसे जान सकते हैं। इस कार्यक्रम के लिए इतना ही। बने रहिए pmc hindi के साथ। नमस्कार।
pmc hindi बदले जीवन बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।